Hello everyone, welcome to the SOLITUDE EDUCATION. Now बच्चे स्टार्ट करेंगे हम अपना नेक्स्ट सब्जेक्ट, और ये जो सब्जेक्ट है दैट इज हाइड्रोलिक मशीन। मैं ये कहूँगा कि जो हाइड्रोलिक मशीन है it is one of the most important subject for the conventional point of view, specially in the SSC JE mains examination. ठीक है, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपकी रैंक डिसाइड करेगा। सिलेक्शन तो छोड़िए, ये आपकी रैंक डिसाइड कर देगा कि कौन बच्चे टॉप रैंकर जाने वाले हैं और कौन बच्चे नीचे रहने वाले हैं। ठीक है, टॉपर्स और सिलेक्शन वाले कैंडिडेट के बीच में जो डिफरेंस क्रिएट करेगा वो यही होगा। ठीक है, एक क्वेश्चन आता है लेकिन बड़ा शानदार क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आता है और हर बच्चे से इसका क्वेश्चन नहीं बन पाते, ये भी बच्चे श्योरिटी होती है। ठीक है, हर एक बच्चा इसको नहीं लगा पाएगा कि मैं हर कोई बच्चा जैसे कि सॉइल्स के सॉइल के क्वेश्चन कर लेते हैं, सर्वे के कर लेते हैं सब, लेकिन मशीन के क्वेश्चन मोस्टली बच्चों से 95% बच्चों से नहीं होते हैं। जो 5% बच्चे होते हैं जिनसे ये क्वेश्चन बनता है मेंस के अंदर, वो टॉपर्स होते हैं जिनकी रैंक आती है। ठीक है, पढ़ना ज़्यादा नहीं है, मैं जो बताऊंगा, मैं टोटल अराउंड अगर आपको बताऊं तो 15 लेक्चर्स के अराउंड मैं बताऊंगा, इसके अंदर 15 लेक्चर के अराउंड होगा टोटल। ठीक है, अप्रोक्सीमेट बताया, कोई एग्जैक्ट आइडिया नहीं, 15 के अराउंड में कराऊंगा, 10 से 15 के बीच में, और आपको वन क्वेश्चन श्योरिटी के साथ बिल्कुल डिटो क्वेश्चन आपको मिल जाएगा एग्जाम के अंदर। ठीक है, डिटो भी नहीं मिला तो कंसेप्ट वही रहेगा, क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा इस लेक्चर में मैं जो डिस्कस करूंगा वो करूंगा बेसिक बातें, क्या मेरे को पढ़ना है और आपको क्या करना है वो भी मैं आपसे डिस्कस करूंगा आज ही। As you know 26 September is the date है मेंस के लिए, ज़्यादा दिन नहीं है, नियर अबाउट 45 डेज के अराउंड बचे हैं नियर अबाउट। ठीक है, सो तो अपनी प्रिपरेशन को अब थोड़ा सा पेश कर दीजिए। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं सिलेबस के बारे में डिस्कशन करूंगा। तो सबसे पहले अगर बच्चे मैं बात करता हूँ hydraulic machine, now hydraulic machine, hydraulic machine, ठीक है, सबसे क्वेश्चन नहीं बनेगा इसका हाइड्रोलिक मशीन का। तो ना अगर बच्चे मैं हाइड्रोलिक मशीन की बात करता हूं तो ये मेंस के अंदर केवल एक क्वेश्चन होगा और जो फाइट हो रही है वो इसी क्वेश्चन के लिए हो रही है। ठीक है, नाउ दिस क्वेश्चन, अब ये जो बच्चे एक क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका 10 नंबर का भी हो सकता है, 15 नंबर का भी हो सकता है, 20 का भी हो सकता है, 25 का भी, 30 का भी, वो डिपेंड करेगा कि क्वेश्चन किस लेवल का उसने पूछा है। नॉर्मली 15 नंबर तो आप मान के चलो एक क्वेश्चन। ठीक है, टाइम नहीं लगता बिल्कुल भी, अगर चीजें आधी आपको आती हैं तो 3 से 4 मिनट में आप क्वेश्चन को कर जाओगे इजीली। ठीक है, अब देखो अगर बच्चे मैं मशीन की बात करता हूं, if you are talking about the machine, अगर मैं मशीन वाले सेगमेंट की बात करता हूं तो बच्चे मशीन के बेसिकली दो पार्ट हैं। मशीन के दो पार्ट हैं, एक है टरबाइन और दूसरा है बच्चे पंप, ठीक है। मशीन के ये तो सबको पता है। अब ये अपनी बात दिमाग से निकाल देना कि सर हमने पहले मशीन पढ़ी नहीं है, कोई बात नहीं, नहीं भी पढ़ी पहले, सब चलेगा। मैं जितना बताऊंगा उतना आपको फोकस करना है, ठीक है। इतना सबको पता है बच्चे कि मशीन के बेसिकली दो पार्ट हैं आपके, एक है आपका टरबाइन वाला पार्ट, ठीक है। Now first one is the turbines, ठीक है, और दूसरा जो बच्चे पार्ट है आपका दैट इज द पंप, ठीक है। दूसरा पार्ट आपका है पंप का, ठीक है, दूसरा पार्ट है पंप, ठीक है। पहला है टरबाइन और दूसरा है पंप। मेंस के अंदर, मेंस के अंदर अगर मैं बात करूंगा टरबाइन के अंदर, तो टरबाइन के अंदर केवल बेसिकली दो ही तरह के टरबाइन आपको पढ़ने हैं। कौन कौन सा? मैं अगर मेंस की बच्चे बात करूंगा तो आपको सिंपली फोकस जो करना है, सिंपली जो आप फोकस करेंगे वो करने वाले हैं आप किसके ऊपर? पेल्टन टरबाइन के ऊपर। किसके ऊपर बच्चे? नाउ पेल्टन टरबाइन। क्लियर हुआ? किसके ऊपर? पेल्टन टरबाइन। अभी तक एसएससी ने जो क्वेश्चन, ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे, दो तीन क्वेश्चन आए हैं हार्डली मेंस के अंदर। उसने जो क्वेश्चन किया है टरबाइन में केवल पेल्टन टरबाइन से क्वेश्चन पूछा है और पंप के अंदर सेंट्रीफ्यूगल पंप से क्वेश्चन पूछा है। लेकिन मैं जहां से बताऊंगा जो डोमेन से क्वेश्चन बनेगा, सबसे पहला पेल्टन टरबाइन एक ऐसी डोमेन है जहां से वो क्वेश्चन को से पूछने वाला है। तो पेल्टन तो ये मान के चलो कि एक हॉट स्पॉट है कि उसको क्वेश्चन करना ही है और कुछ है नहीं पेल्टन टरबाइन के अंदर, वो मैं सारा बताऊंगा आप लोगों को। दूसरा, दूसरा बच्चे रिएक्शन टरबाइन, एक है पेल्टन टरबाइन और दूसरा जो वो टरबाइन के अंदर क्वेश्चन आपसे पूछने की कोशिश करेगा वो बच्चे है मेरा रिएक्शन टरबाइन। कौन सा है? दैट इज रिएक्शन टरबाइन, ठीक है, रिएक्शन टरबाइन। अगर मैं रिएक्शन टरबाइन की बच्चे बात करता हूं तो रिएक्शन टरबाइन से उसने अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं किया है। रिएक्शन टरबाइन की अगर मैं बच्चे बात करता हूं तो रिएक्शन टरबाइन से उसने कोई भी क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछा है, लेकिन इन फ्यूचर वो क्वेश्चन जरूर करेगा, क्योंकि जो टफेस्ट क्वेश्चन बनता है पूरी मशीन के अंदर वो रिएक्शन टरबाइन या सेंट्रीफ्यूगल पंप से ही बनते हैं। दोनों इनवर्स हैं एक दूसरे के, मैं बात करूंगा उसमें, ठीक है। आपने सेंट्रीफ्यूगल पंप जब ही समझ में आएगा जब आपको रिएक्शन टरबाइन आता होगा, ये नहीं आता तो इसका मतलब आप सेंट्रीफ्यूगल पंप का क्वेश्चन कभी नहीं कर सकते हो, ठीक है। बात समझ में आई? उसने आ, मैंने आपसे बताया पेल्टन टरबाइन तो ये मान लो कि भाई उसका हॉट स्पॉट है, सबसे चहेता टॉपिक है पेल्टन टरबाइन, ये तो मैं किसी भी हालत में नहीं छोड़ सकता, मैं इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकता। ये मान लो कि इसको तो मेरे को करना ही है मशीन में, और सबसे आसान भी यही होगा पेल्टन टरबाइन। सबसे जो आसान टॉपिक बच्चे बनेगा वो पेल्टन टरबाइन ही बनेगा। रिएक्शन टरबाइन और सेंट्रीफ्यूगल पंप में तो ये मान लो कि आपको हवा भी नहीं लगेगी क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है वो, ठीक है।
सो बेसिक आराम से बिल्कुल चीजें मैं आपको बताऊंगा और आपको क्या करना वो ही सारे डिस्कस करेंगे। तो भाई वो बच्चे जो उम्मीदें छोड़ चुके हैं बिल्कुल कि सर हमें मशीन नहीं करना, हमें मशीनें नहीं पढ़ना है, तो मेरी इतनी ऐसी रिक्वेस्ट है, अगर आपको कुछ पढ़ना है तो एटलीस्ट पेल्टन टर्बाइन जरूर पढ़ के चले जाना। हो सकता है आपकी किस्मत इतनी अच्छी हो कि क्वेश्चन पेल्टन से ही आ जाए, क्योंकि पेल्टन लिटिल बिट इन दोनों के कंपेरिजन में थोड़ा सा ईजी है। पेल्टन टर्बाइन है वो थोड़ा सा ईजी है इन दोनों के कंपेरिजन में, ज्यादा बड़ा रॉकेट साइंस नहीं लगता है पेल्टन टर्बाइन के अंदर। क्लियर हुआ? अब अगर मैं बच्चे यहाँ पे रिएक्शन टर्बाइन की बात कर रहा था, नाउ रिएक्शन टर्बाइन में भी दोनों तो दो तरह के टर्बाइन यहाँ पे होंगे, एक होगा मेरा इनवर्ड फ्लो और एक मेरा दूसरा होगा that is the outward flow. ठीक है, एक मेरा कौन सा होगा that is inward flow reaction turbine और दूसरा बच्चे मेरा होगा that is the outward flow. ठीक है, एक मेरा होगा इनवर्ड फ्लो और दूसरा मेरा कौन सा होने वाला है that is outward flow. Clear है, एक इनवर्ड फ्लो और दूसरा मेरा कौन सा होगा that is of outward flow. Clear है, एक इनवर्ड फ्लो और दूसरा आउटवर्ड फ्लो होगा। क्लियर हुई इतनी बात? एक इनवर्ड फ्लो और दूसरा आउटवर्ड फ्लो, दोनों कॉम्प्लिकेटेड है। एक इनवर्ड फ्लो भी और दूसरा आउटवर्ड फ्लो भी, दोनों अपने आप में अपनी एक इंपॉर्टेंस रखते हैं बच्चे और अपनी एक अलग पहचान रखते हैं। सबसे टफेस्ट क्वेश्चन होता है यहाँ से। बस जितना बताऊंगा बच्चे उतना आपको पढ़ना है, उसके अलावा बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना। ज़्यादा दिमाग लगाओगे कंफ्यूजन इतना कर लोगे, फाइनली मशीन को छोड़ दोगे। ठीक है, स्टार्ट धीरे धीरे करेंगे। जब मैं पेल्टन टर्बाइन आपको पढ़ाऊंगा तो मैं पेल्टन के क्वेश्चन नहीं कराऊंगा। फर्स्ट लेक्चर में मैं पेल्टन टर्बाइन के बारे में एक सारा पूरा इंट्रोडक्शन दूंगा। वो इंट्रोडक्शन पार्ट जो कि आपके मेंस में काम आएगा, मैं पूरा नहीं पढ़ा रहा, मैं मशीन यहाँ पे ये नहीं कि मैं थ्योरेटिकल, मैं ये मान के चलता हूँ कि लिटिल बिट चीज़ें आपको मशीन में आती होंगी और आपका ये काम भी है कि आज सबसे पहले पेल्टन टर्बाइन की सारी थ्योरी पढ़ लेना। थ्योरी का मतलब ये है कि हाँ भाई ये रनर पावर होती है, ये वाटर पावर होती है, ये इसकी वेलोसिटी होती है, ये वेन्स होते हैं, नंबर ऑफ वेन्स इतने होते हैं, ये ये इतना होता है, वो सारी चीज़ें आप देख लें। क्योंकि मैं जब कल आऊँगा, मैं अपना फर्स्ट लेक्चर स्टार्ट करेंगे हम, हम पेल्टन से करेंगे, तो पेल्टन के मैं डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं करा रहा आपसे कि चलो भाई देखो लो क्वेश्चन, तो मैं पेल्टन के बारे में मैं भी आपसे थोड़ा बहुत बताऊंगा जितना मेंस में आपके आने वाला है, लेकिन उससे पहले आप पढ़ लेना बच्चे जरूर पेल्टन के बारे में। ठीक है, उसके बाद मैंने रिएक्शन बताया, रिएक्शन में हम दोनों तरह के टर्बाइन का जिक्र करेंगे, इनवर्ड फ्लो और आउटवर्ड फ्लो। क्वेश्चन नहीं आया आज तक, लेकिन क्वेश्चन आएगा फ्यूचर में। क्यों आएगा? क्योंकि बच्चे जो सेंट्रीफ्यूगल पंप मैं आपको बताने वाला हूं, पंप के अंदर, पंप के अंदर जो मैं सेंट्रीफ्यूगल पंप, पंप के अंदर बच्चे जो मैं सेंट्रीफ्यूगल पंप आपको बताऊंगा, वो सेंट्रीफ्यूगल पंप का क्वेश्चन तभी बनेगा जब आपको रिएक्शन टर्बाइन आता होगा। अगर ये नहीं आता तो आप पंप का क्वेश्चन कभी नहीं बना सकते, और सेंट्रीफ्यूगल पंप का क्वेश्चन करना सबसे डिफिकल्ट टास्क होता है, सबसे डिफिकल्ट टास्क। इसमें दो तरह की चीजें वो बड़ी डिस्कस करता है, एक तो नेट पॉजिटिव सेक्शन हेड में आपको कॉन्सेप्ट में घुमाएगा और दूसरा minimum starting speed of the pump. दो तरह के क्वेश्चन बनेंगे और एक सिंपल जो क्वेश्चन बनते हैं कि भाई कितना डिस्चार्ज होगा, ये सब वो वाले क्वेश्चन इससे बनते हैं। सबसे डिफिकल्ट पार्ट होगा ये।
सेंट्रीफ्यूगल पंप। और सेंट्रीफ्यूगल पंप भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना पेल्टन टरबाइन, क्योंकि उसने जो क्वेश्चन बच्चे पूछे हैं, उसने जो क्वेश्चन यहाँ पे किए हैं वो काफ़ी किए हैं सेंट्रीफ्यूगल पंप से, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट डोमेन है आपका मशीन का, ठीक है, ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट डोमेन है मशीन का, that is the centrifugal pump, ठीक है। और ये किससे कनेक्टेड है? ये इससे कनेक्टेड है। अगर बच्चे ये नहीं आता, रिएक्शन टरबाइन नहीं सीखा, तो सेंट्रीफ्यूगल पंप का क्वेश्चन कभी नहीं बनेगा, भूल जाना उसके बाद। समझ में आई बात? समझ में आई? चलो अब इसके अलावा, इसके अलावा वो एक तरह का क्वेश्चन और पूछने की कोशिश करता है इसी में, that is the specific speed. बहुत ही आसान सवाल होता है, अगर बहुत ही ज़्यादा जैसे स्पेसिफिक स्पीड, अगर उसने बहुत ही आसान पेपर पूछ लिया और आपसे मजाक किया हाइड्रोलिक मशीन के नाम पे, तो वो स्पेसिफिक स्पीड का क्वेश्चन पूछ लेगा, पाँच से दस नंबर, बहुत ही छोटा सा टॉपिक और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं लगता, डायरेक्ट स्पीड के फॉर्मूले हैं वहाँ से पढ़ लेगा, ठीक है। और इसमें भी क्योंकि स्पेसिफिक स्पीड तो पंप की भी होगी और वो टरबाइन की भी होगी, अगर उसको और थोड़ा सा मजाक करना रहा पेपर में आपके साथ में, तो वो स्पेसिफिक स्पीड से क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा। किससे पूछ लेगा बच्चे? वो स्पेसिफिक स्पीड से आपसे क्वेश्चन कर लेगा। वो कब करेगा? जब उसको मजाक करना होगा आपके साथ में कि चलो यार मशीन से कुछ क्वेश्चंस तो देने ही थे मेरे को, एक काम करते हैं स्पेसिफिक स्पीड का डायरेक्ट फॉर्मूला लगवा के क्वेश्चन पूछ लेते हैं। बस ये है बच्चे मेरी मशीन, पूरी मशीन ये रही, जिसको मशीन मशीन हम चिल्ला रहे थे काफ़ी दिनों से, सर मशीन करेंगे मशीन करेंगे, तो बच्चे ये है पूरी मशीन मेंस के लिए, ठीक है। पूरी मशीन ये रखी यहाँ पे आपके सामने, ठीक है। पढ़ना क्या है? टरबाइन और पंप। टरबाइन में मेरे को पेल्टन टरबाइन और रिएक्शन टरबाइन पढ़ना है, और पंप के अंदर मेरे को सेंट्रीफ्यूगल पंप पढ़ना है, ठीक है। आपका टास्क क्या है? आपका टास्क ये है कि आप पेल्टन टरबाइन के बारे में अच्छा से पढ़ लें, या तो कहीं नोट से पढ़ लें, बुक से पढ़ लें, नेट से, इंटरनेट से पढ़ लें, गूगल कर लें, या फिर आप आइदर हैंडबुक से पढ़ लें। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि आप पेल्टन टरबाइन का पहले पढ़ लेना, जो भी पार्ट शुरू होगा हम पेल्टन टरबाइन आप पढ़ेंगे, क्वेश्चन नहीं करेंगे, डायरेक्ट मैं एक ओवरव्यू बताऊंगा आपके जो आपके एग्जाम में काम आने वाला है। दस से पंद्रह लेक्चर्स होंगे पूरी मशीन के और कंप्लीट मशीन मैं यहाँ पे आपको करा दूंगा, ठीक है। उसमें से डेफिनेटली आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मिलेगा उन्हीं दस पंद्रह सवाल में से एक क्वेश्चन, ठीक है बच्चे। तो ये हमारा पार्ट हो गया पूरा। ये मशीन का एक क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया कि भाई ये क्वेश्चन बनता है, क्या क्या टॉपिक कवर करने हैं मेरे को, वो भी मैंने आपसे डिस्कस कर लिया। और हो सकते हैं ना नोट्स बना लो मशीन के, हो सकता हो तो नोट्स बना लो। कितना टाइम लगता है यार, रोज़ आधा घंटा नहीं निकाल सकते मशीन के लिए, एक शॉर्ट मंदर सा नोट्स बना लो। ये मेरा इंट्रोडक्शन पार्ट है, अच्छा पैटर्न पर रिवाइज करने में आसानी हुई, क्योंकि जो फॉर्मूले भाई फॉर्मूले इतने हैं ना, इतने फॉर्मूले हैं कि इतना कन्फ्यूजन आपको हो जाएगा कि सर क्या करें क्या छोड़ें। वो ऐसा नहीं कि एग्जाम टाइम में दो दिन पहले पढ़ लिया और आपका हो जाएगा, नहीं, तो आपको रिवाइज करनी पड़ेगी, हाँ ये अच्छा ये पैटर्न में ये होता था, रिएक्शन में ये इनवर्ड फ्लो है तो प्रोफाइल ये है, आउटवर्ड फ्लो है तो प्रोफाइल मेरी ये बनेगी, सेंट्रीफ्यूगल पंप है तो ये बनेगी, इसकी रनर पावर इतनी होती है, वाटर पावर इतनी होती है, एफिशिएंसी इतनी होती है, नंबर ऑफ बकेट इतनी होती है, ये नेट पॉजिटिव सेक्शन ऐड होता है, ये स्पेसिफिक फॉर्मूले बहुत हैं, ठीक है। तो आप अपना नोट्स बना लें अच्छे से, ठीक है बच्चे। तो ये मैंने बता दिया आपको कि भाई ये हमारा रहने वाला है specific speed that is N S, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। बाकी स्टार्ट करेंगे कल फर्स्ट लेक्चर से, that is Pelton turbine. और पेल्टन टर्बाइन का मैं एक इंट्रोडक्शन पार्ट आपको बताऊंगा पूरा कि भाई ये ये ये, ये होती है, ठीक है। बाकी तो हमारी प्रिपरेशन अच्छी चली रही है, ठीक है बच्चे। तो फिर ओके, इतना ही इस लेक्चर में, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में पेल्टन टर्बाइन के साथ में। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। ओके, मिलते हैं बच्चे।